चंचल से नैनों की प्यारी चमक तेरी हर पल सलामत रहे नटखट हसी करती फूलों की बारिश मुझको भिगाती रहे देखिए हमने इनकी दवाईयां चेंज कर दी है अभी और चेक अप कर लेंगे अगर देखा जाएगा तो दवाईयां और बढ़ा देंगे या फिर दीरे दीरे हो सकता दवाईयां हम कम कर दें आप लोगों का अब घबराने की कोई जरूरत नहीं है पूजा आप दीरे दीरे ठीक हो रही है अलो हाँ ठीक है मैं पहुंशता हूँ भाई मुझे अर्जेंट काम आ गया है कुछ हो तो मुझे फोन करना आप थोड़ी देर के लिए बाहर जाए प्लीज मुझे पूजा से कुछ बात करनी है अच्छा मुझे आप यह बताए कि आपको क्या-क्या याद है आपके साथ क्या-क्या हुआ था वहाँ पे अक्लियू मेरी एक फ्रेन बिननी गाइस तो सब के पाटी का समान आगिया है तो सब जली से आजाओ खाने जो एक लड़के के प्यार के चक्कर में पढ़ गए थी क्या? उस स्पेक्टर ने मेरे बेटे को गिर्टाय कर लिया? उसकी ऐसी ही तैसी कर दूँगा उसको भी पता नहीं है कि उसने किस से पंगा लिया पाड़ जी दिली पूत तीन दिन के लिए कस्टडियू में रखना हूं ठीक है? उसकी एट से एट बजा दूँगा अभी हो जानता नहीं है राजमलोत्रा को तुम खुदी पूरा के सेंटल करना हूं बागी कुछ भी हो मैं देख लूँगा हलो अभी हो इसक्टर तेरी हिम्मत कैसे हो मेरे मेटे को हाथ लगाने की अभी तुम मुदे जानता नहीं है उल्ले उल्ले जितना उल्णा है मैं एक मेट में अपने बेटे को छोड़वा लूँगा मैं बारे सुजन का धेख शूँ तुमने गलत आदमी से बंगा ले लिया है एक सेकिन में तेरी वर्दी तरवा दुगा और तु कहीं भी जाएगा न कोई तेरी मदद नहीं करेगा अब तु एक बात अच्छे से जान ले अब हम उसको नहीं चोड़ सकते तुझे जो करना है कर ले तु अभी मुझे नहीं चानता कि मैं क्या कर सकता हूँ उस पे ऐसे चार्ज लगाऊंगा कि तु उसे छुड़ा नहीं पाएगा कर ले जो भी कर सकता है एक हफता है तेरे पास ये दम क्या किसी और को देना तेलफोन रख पारे जी ये दिलीप है न इस पे ऐसे चार्ज लगाना ऐसे चार्ज लगाना कि दुनिया का कोई वाकिल उसे छुड़ा ना पाए किर्मिनल है वो बचना नहीं चाहिए मैं भी थोड़ा इंपोर्टन काम से जा रहा हूँ वो क्या कि मिलता हूँ ठीक है मैंने उसे बहुत समझाया कि वो लड़का तेरे लिए सही नहीं है तु उसे छोड़ दे पर वो नहीं मानी मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की वो प्यार में इतनी अंधी हो गई थी कि उसके साथ शेयर के बाहर एक होटल में चली गई कितना सुकून मिलता है ना विन्नी यहाँ पर यार बहुत दिनों से ना कोई रोमैंटिक सौंग नहीं सुनाया तुमने सुनाओ विन्नी तुम्हें पता है जब मैंने तुमको पहली बार गुन गुनाते हुए सुना था कितना अच्छा घारी थी तुम सुना दो ठीक है पहले मैं वाश्रूम होके आती हूँ एन वक्त पे मुझे मेरे दोस्तों ने उस लड़के के बारे में बता दिया कि वो लड़का बहुत ही कमीन है मेरा ये वार कभी खाली नहीं जाता है और आज इस वार का होगा बिन्नी पर प्रहार और मैंने ये बात अपनी फ्रेंड को बताई मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लखेरों से पिलने फोन उठाना यार ने क्यों बहुत बड़ी मुसीबत में फस जाएगी मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लखेरों से हेलो धरम यार बिलनी का फोन नहीं लग रहा है हाँ प्लीज यार किसी भी तरह उससे बात करनी है यार प्लीज तुम क्राय करता रहें नहीं तो उस कमीने के साथ पस जाएगी मेरी महाबत से सासे मिली है सदा रहना दिल में करीब हो के मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लखेरों से यार प्लीज पो लखा यार वाह क्या गाती हो तुम बिन्नी देखना एक दिन मैं तुमको लेकर के ना बहुत बड़ा एल्बम लाँच करूँगा और एक दिन तुम बहुत बड़ी सिंगिंग सूपर स्टार बनोगी I love you बिन्नी क्या हुआ पूजा कौनसी आफ़त आ गई हाँ बिन्नी प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुन फोन मत काटनो और कुछ बोलना मत ठीक है जो कहते हो केवल वो करती जा तू अपने boyfriend के साथ बाहर गई है मुझे पता चल गया है और मेरी एक पर ध्यान से सुन वो बहुत कलत इरादा से तुझको लेकी किया है देख मैंने उसके बारे में सब कुछ पता किया है वो बहुत कमीना लड़का है मेरी बात मान अभी के अभी वहां से निकल और तुरंट वहां से भागए और वो बच गई थोड़ा दो important काम आ गए है उनको निप्टा के मिलता हूँ बस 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 यहीं रोक देना चलिए ठीक है पूजा ठीक हो गई है भी जादा टेंशन वाली बात नहीं है मुझे लग रहा है कि जल्दी वो नौदमल हो जाए है ठीक है आप चाहिए ओक हाँ हाँ हेलो पांडे जी हाँ मैंने काम करो तुम बिनी तो बच गई पर उस लड़के ने मुझसे बदला लेने की ठान ली है इंस्पेक्टर तेरी हिम्मक कैसे मेरे बेटे को हाथ लगाने की तो अभी जानता नहीं मुझे राजमलवत्राना मेरे मेरे तेरी ऐसी की तैसी कर दूंगा तेरे पास जो सबूत है ना उससे कुछ भी निकल पाएगा मेरे कुछ भी नहीं समझे बार एसुश का तुमारे से से लोकल और चुटकी में निकाल देती है अभी तुझे पता नहीं कि क्या हूं हो चाहे छिकले सबूत भी लेया इतने लूपोल निकाल दूंगा तुझे तो मैं छटी का दूद यार दिला दूंगा तुझे तो अपने अपको जितना भी समले स्पेक्टर पर म मैं हूँ कानुन का सबसे बड़ा किलारी है आम एदान में देखता हूं तुझे कर दो झाल झाल